हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, मैं सोनम और आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम बात करेंगे teacher job new recruitment notification के बारे में। PGT यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर नई शिक्षक भर्ती के लिए जिसमें विज्ञापन जारी हुआ है। और जो टोटल सीट की बात करें ऑल सब्जेक्ट की तो एक हज़ार इकसठ सीट्स के लिए विज्ञापन जारी हुआ और इसमें जो क्वालिफिकेशन है आपकी ओनली पीजी ही वैलिड है, इसमें बीएड को मैंडेटरी नहीं रखा गया है। पर कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसमें बीएड मैंडेटरी है और इसमें आपको किसी प्रकार की एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत नहीं है, आप फ्रेशर हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी जो एज लिमिट है फ्रेंड्स तो इक्कीस वर्ष से लेकर के अड़तीस तक होनी चाहिए आपकी एज लिमिट। और इस फॉर्म को अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है तो अठारह अप्रैल तक है। और इसमें जो सैलरी रहेगी फ्रेंड्स तो चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक के बीच आपकी सैलरी रहेगी। तो फ्रेंड्स, उससे पहले बता दें, यदि आप मेरी क्लास में नए हैं तो इस तरह की notification पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। और चलिए इसके बारे में हम notification पर डिटेल से डिस्कशन करते हैं। और फ्रेंड्स, साथ में हम आपको ये भी बताएंगे कि इसके फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है और इसके notification को डाउनलोड कैसे करना है। ये इसकी notification रही फ्रेंड्स, जो कि state selection board higher education department government of Odisha Bhubaneswar की तरफ से notification जारी हुई है। यहाँ इसके वेबसाइट लिंक दिए गए हैं, यहाँ इसके ईमेल आईडी लिंक दिए गए हैं, जहाँ से आप किसी भी प्रकार की हेल्प के लिए या क्वेरी के लिए डायरेक्ट कंटेक्ट कर सकते हैं। और ये जो रिक्रूटमेंट जारी हुआ है पोस्ट आप post graduate teacher in non government aided higher education higher secondary schools of Odisha के लिए जारी हुआ है। और किसके अंडर में, under the administrative control of school and mass education department. और इसमें जो ऑनलाइन एप्लीकेशन ये इनवाइट किया गया है, जिसमें आपके टोटल जो सीट है एक हज़ार इकसठ सीट है। और यहाँ जो पे स्केल दे रखी है तो चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक की रहेगी फ्रेंड्स। और इसमें बात करें तो आप अप्लाई ओनली ऑनलाइन ही मोड से कर पाएंगे। और यहाँ इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स दे रखी है, तो इसकी ओपनिंग डेट है अठारह मार्च और जो लास्ट डेट है तो वो अठारह अप्रैल, यानी कि वन मंथ का टाइम ड्यूरेशन है आपके पास अप्लाई करने के लिए। और यहाँ how to apply, तो ये इसकी डायरेक्शन दे रखी है। और नीचे आते हैं, यहाँ वैकेंसी पोजीशन दे रखी है, तो हम देखेंगे कि सब्जेक्ट में कितनी सीट्स अवेलेबल है। बोटनी में आपके ट्वेंटी नाइन है, केमिस्ट्री में थर्टी फाइव है, कॉमर्स में ट्वेंटी वन है, इकोनॉमिक्स में वन हंड्रेड फोर्टी वन है। तो आपका इकोनॉमिक्स होगा तो ज़रूर अप्लाई करना फ्रेंड्स, क्योंकि जिसमें ज़्यादा सीट्स अवेलेबल होते हैं तो उसमें आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एजुकेशन में फिफ्टी है, इंग्लिश में वन हंड्रेड फोर्टी एट है, जियोग्राफी में फाइव है, जूलॉजी में टू है, हिंदी में वन है। और बात करें तो और भी सब्जेक्ट हैं, जैसे कि हिस्ट्री में आपके वन हंड्रेड फोर्टी सिक्स हैं, होम साइंस में सेवन है, I R P M में टू है, लॉजिक में थर्टी एट है, मैथमेटिक्स में थर्टी नाइन है, उड़िया में वन हंड्रेड थर्टी है, फिजिक्स में थर्टी फाइव है, पॉलिटिकल साइंस में वन हंड्रेड फोर्टी फोर है और साइकोलॉजी में सेवन है, संस्कृत में थर्टी एट है, सोशियोलॉजी में आपके फिफ्टीन है, तेलुगु में टू है, उर्दू में वन है और जूलॉजी में आपके ट्वेंटी फाइव है। इस तरह जो टोटल सीट्स अवेलेबल हैं तो one hundred one thousand sixty one seat है। तो फ्रेंड्स, इसमें जैसे कि कुछ सब्जेक्ट हैं, जैसे कि है इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, हिस्ट्री है और बात करें पॉलिटिकल साइंस, तो ये सब्जेक्ट आपका होगा। इसमें से कोई भी सब्जेक्ट आप तो आप ज़रूर अप्लाई कर देना, क्योंकि आपके चांसेस ज़्यादा होंगे सिलेक्शन के। और इसकी जो एज लिमिट है फ्रेंड्स, तो आपके इक्कीस वर्ष से लेकर के थर्टी एट ईयर्स तक की होनी चाहिए। और फ्रेंड्स इसमें कोई बार दे रखी है, यानी कि दो जनवरी उन्नीस सौ छियासी से पहले आपकी बारन यानी कि जन्म नहीं होनी चाहिए, नहीं तो एज लिमिट बढ़ जाएगी आपकी। और एक जनवरी दो हज़ार तीन के बाद नहीं होनी चाहिए, तो भी आपकी एज लिमिट इक्कीस वर्ष कंप्लीट नहीं होगी, इस वजह से ऐसा बोला गया है। और इसमें रिलैक्सेशन भी है, तो फ्रेंड्स इसमें फाइव ईयर्स की रिलैक्सेशन है ऐसे कैंडिडेट जो कि एस सी एस टी हैं और एस ई बी सी हैं और वोमेन एंड एक्स सर्विसमैन हैं, तो इनको फाइव इयर्स की है। और इसके अलावा अपर एज लिमिट रिलैक्सेबल किसके लिए है, टेन इयर्स की ऐसे कैंडिडेट्स जो कि belonging to P W D category के हैं, तो उनके लिए ये टेन इयर्स का है। और बात करें फ्रेंड्स तो इसमें ऐसे पर्सन से जो डिसेबिलिटी बिलोंगिंग है S C S T S E B C category से, तो उनको इसमें फिफ्टीन ईयर्स की एज लिमिट रिलैक्सेशन मिलेगी। और यहाँ दिया गया है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका ओनली मास्टर डिग्री यानी कि पीजी होना चाहिए फिफ्टी परसेंट के साथ, तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ दिया गया है a candidate must have acquired B Ed or equivalent degree recognized by National Council for Teacher Education New Delhi as equivalent with D Ed, यानी कि ये कुछ सब्जेक्ट की बात बोली गई है B Ed from a recognized university institution. तो यहाँ दिया गया है B Ed qualification is not the mandatory eligibility criterion for the post of PGT in, तो ये सारे सब्जेक्ट हैं जिसमें आपके बीएड की ज़रूरत नहीं है। तो ये कौन कौन से हैं, जैसे कि कॉमर्स है, एजुकेशन है, जियोलॉजी है, होम साइंस है, लॉजिक एंड फिलोसफी है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, आई I R P M है, तेलुगु एंड उर्दू सब्जेक्ट हैं। तो इसमें आप ओनली पीजी क्वालिफाइड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये सब्जेक्ट हैं बीएड मैंडेटरी वाले, तो इसमें हैं आपके केमिस्ट्री हैं, इकोनॉमिक्स हैं, इंग्लिश है, जियोग्राफी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, उड़िया है, फिजिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, संस्कृत है एंड जूलॉजी सब्जेक्ट हैं, जिसमें आपको बीएड क्वालिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। और इसमें जो मेथड ऑफ सिलेक्शन रहेगा फ्रेंड्स, तो आपका रिटन टेस्ट होगा और करियर असेसमेंट होगा, इसी के द्वारा आपका सिलेक्शन होगा। तो आपका जो रिटन टेस्ट होगा तो वो डेढ़ सौ मार्क्स होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे फ्रेंड्स। और करियर असेसमेंट जो होंगे तो वो फिफ्टी मार्क्स के होंगे, जिसमें आपके जो टोटल मार्क्स बनेंगे फ्रेंड्स तो आपके टू हंड्रेड मार्क्स बनेंगे। और जो यहाँ क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स तो आपका यहाँ दिया गया है कि जो रिटन टेस्ट होगा तो वन हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स जो रहेगा तो यहाँ दिया गया है, इसका सिलेबस कहाँ दिया गया है तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। और इसमें आपके टोटल जो क्वेश्चन रहेंगे तो हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें एक क्वेश्चन आपका वन पॉइंट फाइव का मार्क्स का होगा, तभी आपका डेढ़ सौ कंप्लीट होगा। और इसमें निगेटिव मार्क भी होगी, एक क्वेश्चन पर आपके पॉइंट फाइव मार्क्स निगेटिव होंगे। और इसमें जो आपको आंसर करना रहेगा तो O M R answer sheet दी जाएगी आपको, और टू आवर्स का टाइम ड्यूरेशन रहेगा फ्रेंड्स। और इसमें दिया गया है क्वालिफाइंग मार्क्स जो होगा फ्रेंड्स, तो इसमें अन्य रिजर्व कैटेगरी होंगे जो या फिर जनरल होंगे तो उनको फोर्टी परसेंट लाना अनिवार्य रहेगा, और S C S T S E B C and P W D candidates को थर्टी परसेंट लाना अनिवार्य रहेगा। और यहाँ इसके दिए गए हैं टोटल क्वालिफिकेशन की। तो ये है आपके जो करियर असेसमेंट होंगे फ्रेंड्स, तो उसके लिए दिया गया है, यानी कि एग्ज़ाम के बाद जो आपकी करियर असेसमेंट होगा तो इसमें जो भी क्वालिफिकेशन होगी आपके मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ से लेकर के पीजी तक की या बीएड तक की जो भी होगी तो सारी की असेसमेंट की जाएगी। तो इसमें आपके first division class, second division, third division और डिस्टिंक्शन जैसा होगा तो आप जिसमें भी होंगे एलिजिबल तो वैसा आपको मार्क्स प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ नीचे कुछ नोट्स में भी बताए गए हैं कि इसमें फ्रेंड्स जो आपकी वेटेज परसेंटेज बनेगी तो वो कैसी बनेगी। तो फ्रेंड्स इसमें ऐसे कैंडिडेट्स जो कि पीजीटी हैं जिसमें बीएड मैंडेटरी नहीं है तो उनका जो टोटल मार्क्स होगा तो वो थर्टी मार्क्स वेटेज बनेगा। और ऐसे कैंडिडेट्स जो जो बीएड मैंडेटरी वाले हैं फ्रेंड्स तो उनका सेवेंटी परसेंटेज मार्क बनेगा टोटल, यानी कि उनका करियर असेसमेंट और बीएड को लेकर के बनेगा टोटल। तो ये इस प्रकार का होगा इनका असेसमेंट। और बात करें तो यहाँ भी दिया गया है काफ़ी इन्फॉर्मेशन और जोन ऑफ एग्जामिनेशन यानी कि इसके एरिया दिए गए हैं जहाँ पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा। तो जैसे कि बालासोर है और बेर बेरहमपुर है और भवानी पटना है, भुवनेश्वर है, कटक है और जयपुर है और क्योंझर है, राउरकेला है एंड संबलपुर है। तो ये इसके दिए गए हैं सेंटर्स फ्रेंड्स। तो ये दिए गए हैं depending upon the number of candidate from the respective zone. और बात करें एप्लीकेशन फ़ीस तो यहाँ एप्लीकेशन फ़ीस दी गई है फ्रेंड्स पाँच सौ रुपये है जो कि अनरिजर्व कैटेगरी वालों के लिए, ओ रिजर्व कैटेगरी वालों के दिया गया है। और फ्रेंड्स जो अनरिजर्व कैटेगरी के हैं एस ई बी सी हैं तो उनकी दो सौ रुपये है। और फ्रेंड्स इसमें जो S C S T P W D candidates हैं तो उनकी भी दो सौ रुपये रहेगी। और बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ दिया गया है प्रोसीडर ऑफ एप्लीकेशन, तो ये कैसे करना है इसको देख लीजिए और अदर एलिजिबिलिटी कंडीशन भी देख लीजिएगा क्योंकि ये सब बहुत ज़रूरी होती है। अदर कंडीशन यहाँ भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं फ्रेंड्स, तो इसको एक बार ज़रूर चेक कर लेना। How to apply, कैसे अप्लाई करना है तो यहाँ इसके अप्लाई करने का प्रोसीजर बताया गया है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम बात करते हैं इसको कैसे अप्लाई करेंगे और notification को कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक है friends, state selection board higher education department government of Odisha, और यहाँ इसके ऑनलाइन करने का लिंक दिया गया है तो यहाँ आप यहाँ से ऑनलाइन कर पाएंगे। और फ्रेंड्स इसके notification को डाउनलोड करने के लिए जब आप इसके ऑफिशियल ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करेंगे फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो आपको जो यहाँ सेकंड में दिख रही है seven three two thousand twenty four, यही इसकी notification है, तो इसको डाउनलोड करके आप अच्छे से रीड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें इतनी इन्फॉर्मेशन थी और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.